Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं uno Minda के बारे में, जिसके करंटली हम डेली चार्ट पर हैं और हमारे मेंबर्स ने ही रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स एनालिसिस के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, short term long term stocks मिल जाएंगे, तो ये जाकर आप डेफिनेटली देख सकते हैं। फिलहाल अगर हम स्टॉक की बात करते हैं, ये मैंने आपको अभी कुछ दिन पहले ही शेयर किया था, ठीक है। इसको हम निकालते हैं तो थोड़ा सा समझ में आएगा। ये क्लियरली बोला था यहाँ पर एक अच्छा ब्रेकआउट आ सकता है और ब्रेकआउट अगर देते हैं हम तो पहला जो टारगेट है वो उसका ये हमारा बाइंग लेवल हो जाएगा, जो कि दस अस्सी का लेवल है, मतलब वन थाउजेंड एटी का लेवल है। इसको क्रॉस करते हैं तो टॉप तक जा सकते हैं अगेन, जो कि करीब यहाँ पर इलेवन एटी के आसपास का लेवल होने वाला है। तो पहला लेवल तो ऑलरेडी आ चुका है अभी यहाँ पर, ठीक है, ये टारगेट ऑलरेडी आ चुका है। और कुछ मेंबर्स ने I think comment भी किया था, किसी एक मेंबर ने कमेंट किया था कि काफ़ी अच्छा प्रॉफिट रहा है यहाँ पर, I think intraday play किया होगा, तो राइट उस तरीके से भी आप प्लान कर सकते हो। तो बाकी अभी हम पहले लेवल के आसपास चल रहे हैं, तो यहाँ से अगर हम कंटिन्यू करते हैं तो हम इलेवन सिक्सटी, इलेवन एटी के लेवल तक इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। डायरेक्टली ब्रेकआउट का मत प्लान करिएगा, ठीक है, डायरेक्टली ब्रेकआउट मत प्लान करना। यहाँ पर ऑलरेडी दो बार तीन बार ट्रैप कर चुका है, तो हो सकता है फिर से यहाँ से सेलिंग के लिए आ जाए, राइट। तो डायरेक्टली बाइंग मत प्लान करना, वेट करना जब तक कि प्रॉपर ब्रेकआउट ना हो। ये करीब इलेवन एटी फाइव के आसपास का लेवल है, इसका अगर हम ब्रेकआउट करके निकलते हैं तो फिर टारगेट डेफिनेटली बहुत बड़े होने वाले हैं। बट जब तक इसका ब्रेकआउट नहीं देता है तब तक के लिए आप इसको एक साइडवेज रेंज की तरह ट्रेड कर सकते हो, मतलब टॉप से बॉटम, बॉटम से टॉप, इस तरीके से, ठीक है। तो फिलहाल अभी फ्रेश एंट्री नहीं बनेगा करंट लेवल पर। अगर आपने पहले से एंट्री लिया हुआ है तब चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट अगर आपने अब यहाँ पर एंट्री लेने का प्लान कर रहे हो तो आप हाई रिस्क पर होने वाले हो, क्योंकि आपका जो स्टॉप लॉस है वो सेम लेवल पर है अभी भी, अभी भी स्टॉप लॉस चेंज नहीं हुआ क्योंकि वन वे मोमेंटम है, ठीक है। तो वन वे मूव में कहाँ तक चला जाएगा आप इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते, तो ये चीज़ याद रखिए। पोजीशन जो था वो वन इस टू थ्री के आसपास का था, छः साढ़े छः परसेंट का स्टॉप लॉस था, उससे I think one is to five या वन इस टू वन के आसपास ये कंप्लीट कर चुका है और आने वाले टाइम में और अच्छा मोमेंटम यहाँ पर ये कंटिन्यू कर सकता है। I think एक कैंडल और यहाँ पर कंटिन्यूशन में बना सकता है, फिर हो सकता है कि ड्रॉप हो जाए या कोई करेक्शन आपको देखने के लिए मिल जाए। तो अभी भी बाइंग के लिए कंटिन्यू कर सकते हो, रेंज बाउंड मोमेंटम में है जब तक कि टॉप या बॉटम इसका ब्रेकडाउन नहीं होता। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.